हेलो स्टूडेंट्स, मैं शिक्षा साम्राज्य SuccessCDs Education से कक्षा 10वीं बोर्ड परीक्षा 2018 के प्रश्न पत्र हल करने की श्रृंखला में आज एक नया प्रश्न लेकर आई हूँ। हम बात करेंगे खंड घ की। खंड घ में आपको लेखन कौशल से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और हम जिस प्रश्न की आज चर्चा करेंगे वह है प्रश्न नंबर 15। प्रश्न नंबर 15 में 2018 में आपको सूचना लेखन के बारे में पूछा गया था। हम बात करेंगे सूचना किसे कहते हैं और सूचना जो है वो कितनी तरह की होती है और सूचना को लिखते समय हमने किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे आप पूरे नंबर ले सकें। सबसे पहले हम सूचना की बात करेंगे। सूचना कहते किसे हैं? सूचना का अर्थ होता है किसी को किसी बारे में सूचित करना, अर्थात आप कोई ऐसी बात बताना चाह रहे हो जो सबको पता चले तो आप सूचना के माध्यम से उसे दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। ठीक है, उसे कहा जाता है सूचना। और सूचना जो है नोटिस का हिंदी रूपांतरण है। इंग्लिश में सूचना को क्या कहेंगे? नोटिस कहेंगे। अब इसके बाद हम जानेंगे कि सूचना कितनी तरह की होती है। सूचना जो है दो तरह से कही गई है, एक सुखद सूचना और दूसरी दुखद सूचना। सुखद सूचना कहलाई जाती है जिससे आपको खुशी मिले और दुखद सूचना किसे कहा जाता है? जिससे आपको दुख हो। सुखद सूचना में आती है खेल, प्रतियोगिता, समारोह, इस तरह की सूचनाएं, और दुखद सूचना में आती है शोक सभा, क्रियाक्रम आदि, इन इस तरह की सूचनाएं। अब हम बात करेंगे कि जब आप परीक्षा में सूचना लिखते हैं तो उसे लिखते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है भाषा का। आपकी जो भाषा है वो सरल होनी चाहिए, अर्थात सबको समझ आ जाने वाली होनी चाहिए। उसमें बहुत ज़्यादा जो है कठिन शब्दों का उपयोग नहीं होना चाहिए। और जो दूसरी बात ध्यान रखनी है वो है समय और दिनांक, क्योंकि सूचना वही सही कहलाई जाती है जो सही समय पे दी जाए। तो क्या है, समय और दिनांक का सूचना में बहुत ज़्यादा महत्व है। उसके बाद जो आपको बात ध्यान में रखनी है वो है सूचना लंबी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो सूचना लंबी होगी वो उतनी अधिक प्रभावशाली नहीं होगी। आपको सूचना कम शब्दों में और प्रभावशाली लिखनी है, वो ज़्यादा अट्रैक्टिव होनी चाहिए। उसके बाद आपको बात ध्यान रखनी है स्थान और पता। स्थान और जो पता है वो सही लिखा होना चाहिए, क्योंकि यदि आप कोई सूचना किसी को दे रहे हो, किसी को किसी जगह पर पहुंचने के लिए बता रहे हो और आपने स्थान और पता गलत लिख लिया है तो जो व्यक्ति सही समय पे सही जगह पर नहीं पहुंच पाएगा। इसलिए क्या है, स्थान और पता जो है वो सही होना चाहिए। उसके बाद जो आपको ध्यान रखना है वो है सूचना जारी करने वाले का पद लिखा होना चाहिए। जो सूचना दे रहा है वो किस पद पर है वो लिखा हुआ होना चाहिए। और उसके बाद जो हम बात करेंगे, हम बात करेंगे सूचना लेखन के प्रारूप की। प्रारूप हुआ कि आपको जब परीक्षा में सूचना लिखनी है तो आपको किस ढंग से लिखनी है, किस तरह से लिखनी है। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, सबसे ऊपर जो है केंद्र में अर्थात बीच में जो है शीर्षक लिखना चाहिए और शीर्षक क्या होगा, सूचना। और उसके बाद जो दूसरे नंबर पर आपने काम करना है वो है सूचना प्रसारित करने वाली संस्था का नाम।
मतलब जो सूचना दे रही है, अब आपको जो सूचना देगा वो क्या होगा, या तो कोई संस्था होगी, जैसे विद्यालय होगा, विद्यालय में कोई सूचना लिखी होगी, या फिर जैसे हॉस्पिटल में होगा तो हॉस्पिटल का नाम होगा। मतलब जो सूचना प्रसारित कर रहा है, जो सूचना दे रहा है, आपको उस संस्था का नाम लिखना है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके बाद आपको दिनांक लिखनी है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको जो दिनांक लिखनी है वो लिखनी है यहाँ पर जब सूचना प्रसारित हो रही है। उसके बाद आपने जो बात ध्यान रखनी है वो है विषय। दिनांक लिखने के बाद आपको विषय लिखना है कि आप किस विषय के बारे में सूचना दे रहे हो। उसके बाद आएगी सूचना का लेखन, अर्थात उसके बाद आप सूचना लिखोगे, ठीक है। और उसके बाद आएगा सूचना देने वाले का पद। पहले हमने लिखा था संस्था का नाम, अब उसके बाद हम लिखेंगे जो सूचना दे रहा है उसका पद, मतलब जो दे रहा है, जैसे अगर विद्यालय दे रहा है तो ऊपर सबसे ऊपर जो लिखा था संस्था का नाम, वहां विद्यालय का नाम आएगा। और जहां सूचना देने वाले का पद है वहां पर जैसे अगर प्रिंसिपल सूचना दे रहा है तो वहां पर प्रधानाचार्य, अध्यापक, कुछ भी जो सूचना दे रहा है उसका पद लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लिखेंगे सूचना देने वाले का नाम। पहले पद लिखेंगे, जैसे प्रधानाचार्य दे रहे हैं तो प्रधानाचार्य लिखेंगे और उसके बाद उनका नाम, प्रधानाचार्य का नाम जो भी दे रहा है उसका नाम लिखेंगे, ठीक है। और लास्ट में क्या लिखेंगे, अगर आवश्यक है, अगर जरूरी है तभी आप सूचना देने वाले का पता लिखेंगे। वैसे सूचना देने वाले का पता लिखने की कोई आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि आप संस्था का नाम लिख रहे हो। फिर भी यदि आपको लगता है कि सूचना देने वाले का पता लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है तो लास्ट में आप पता लिख सकते हैं। तो हम अब आएंगे आपके प्रश्न पर कि आपको प्रश्न क्या पूछा गया था। आपसे प्रश्न नंबर पंद्रह में पूछा गया था, आप हिंदी छात्र परिषद, छात्र परिषद किसे कहा जाता है, स्टूडेंट काउंसिल को, और इसके जो आप क्या है, सचिव प्रगण्य है। सचिव प्रगण्य किसे कहा जाता है, जनरल सेक्रेटरी को। और यहाँ पर कहा गया है कि आप हिंदी छात्र परिषद के सचिव प्रगण्य हैं, आगामी सांस्कृतिक संध्या के बारे में अनुभागीय दीवार पट्टिका के लिए 25 से 30 शब्दों में सूचना तैयार करनी है। अनुगामी सांस्कृतिक संध्या क्या हुई, इवनिंग कल्चरल प्रोग्राम जो होता है, ठीक है, उसके बारे में जो है आपको दूसरों को सूचनाएं देनी है और वो काय में देनी है, अनुभागीय दीवार पट्टिका पर आपको देनी है, वो हुआ आपका नोटिस बोर्ड पर, ठीक है। आपको ये जो इतने सारे ये टफ वर्ड्स हैं इनको देखकर जो आपको परेशान नहीं होना है, आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि आपने सूचना तैयार करनी है वो भी 25 से 30 शब्दों के बीच में, ठीक है। और थोड़ा बहुत आपने ये ध्यान रखना है कि जो आप हैं वो छात्र परिषद के सचिव प्रगण्य हैं और आप जो है सूचना दे रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ, जो सचिव प्रगण्य है वो हो गया आपका पदनाम। जब आप लास्ट में लिखेंगे, जब पदनाम की बारी आती है कि जो सूचना दे रहा है उसका पदनाम लिखना है, तो वहां पर सचिव प्रगण्य लिखना है और फिर अपना नाम लिखना है। अब हम बात करेंगे सबसे पहले पॉइंट की। सबसे पहला पॉइंट था, सबसे पहले ऊपर हमने क्या लिखना है, शीर्षक लिखना है सूचना, ठीक है। इस तरह से आप बीच में सूचना लिखेंगे, ये हो गया आपका शीर्षक। उसके बाद दूसरे पॉइंट पर आएंगे। दूसरा पॉइंट है आपका सूचना प्रसारित करने वाली संस्था का नाम। अब आपने देखा था कि आप एक विद्यालय के क्या थे, छात्र परिषद के सचिव प्रगण्य थे, जनरल सेक्रेटरी थे। तो यहाँ पर क्या आएगा, स्कूल का नाम आएगा, क्योंकि स्कूल जो है वो सूचना प्रसारित कर रहा है, सूचना दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लीजिए आप अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, यहाँ मैंने लिखा है डीएवी पब्लिक स्कूल चंडीगढ़। और उसके बाद जो तीसरा पॉइंट है वो है दिनांक। दिनांक डालेंगे आप तब की जब आप वो सूचना प्रसारित कर रहे हैं, ठीक है।
उसके बाद जो अगला पॉइंट आएगा वो है विषय। आप विषय डालेंगे सांस्कृतिक संध्या का आयोजन, क्योंकि वहां पर आपको कहा गया था कि आप आगामी संस्कृत जो संध्या है उसके बारे में आपको सूचना देनी है, ठीक है। तो विषय क्या आएगा? सांस्कृतिक संध्या का आयोजन। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है आपका सूचना का लेखन। अब आपने विषय तक लिख लिया है तो अब आप सूचना का लेखन लिखेंगे, ठीक है। सूचना के लेखन में कौन-कौन सी बातें ध्यान रखेंगे? इस तरह से आप सूचना लिखेंगे कि सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि हमारे विद्यालय में 3 मार्च 2019 को साय 5 बजे से 10 बजे तक विद्यालय सभागार में सांस्कृतिक संध्या का आयोजन किया जाएगा। इच्छुक छात्र अपना योगदान दे सकते हैं। अब यहाँ देखिए केवल एक दो वाक्य में ही सारी बातें कवर हो गई है। कौन-कौन सी? सबसे पहले तो यहाँ लिखा गया सभी छात्रों को सूचित किया जाता है, अर्थात सभी छात्रों को जो है हम सूचना दे रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर टाइम बता रहे हैं कि किस दिन को कितने बजे कहाँ पर विद्यालय सभागार क्या हुआ, ऑडिटोरियम, ठीक है, वहां पर जो है सांस्कृतिक संध्या का आयोजन किया जा रहा है। एक ही वाक्य में आप पूरी डिटेल दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास 25 से 30 वर्ड हैं एक्सप्लेन करने के लिए अपनी सूचना को, तो आप इस तरह से दो वाक्य में ही अपनी सूचना को कंक्लूड करेंगे। उसके बाद बात आती है अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट है सूचना देने वाले का पद। वो आपने पहले देखा था, वहां क्या था, हिंदी छात्र परिषद सचिव, ठीक है, वहां पर सचिव प्रगण्य था हिंदी छात्र परिषद के, ठीक है। तो आप सूचना का पद लिखेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है सूचना देने वाले का नाम, और सूचना देने वाले का नाम आप अपना नाम लिखेंगे, जो भी लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ साक्षी मेहता लिखा है। इस तरह से आपकी सूचना जो है वो पूरी कवर हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आप इन सबको ध्यान में रखेंगे तो आप पूरे नंबर ले सकते हैं। उसके बाद आपको एक दूसरा जो ऑप्शन आया था उसमें आपको लिखा गया था कि विद्यालय की सांस्कृतिक संस्था रंगमंच की सचिव लतिका की ओर से स्वरपरीक्षा के लिए इच्छुक विद्यार्थियों को यथा समय उपस्थित रहने की सूचना लगभग 25-30 शब्दों में लिखिए, समय और स्थान का उल्लेख भी कीजिए। अब यहाँ पर एक दूसरी सूचना आपने लिखनी है, ठीक है। यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर संस्कृत संस्था रंगमंच के सचिव लतिका, यहाँ पर ये क्या हो गया, ये संस्था का नाम हो गया और ये हो गया लतिका हो गया नाम, मतलब जो सूचना दे रही है। तो यहाँ से आपको दो पॉइंट यहीं से क्लियर हो गए। और विषय क्या है, स्वरपरीक्षा, मतलब जब आप गा रहे हो उसके जो स्वर होते हैं उनकी परीक्षा के लिए, जिसको आप ऑडिशन टाइप कह सकते हैं, वो रखा गया है। और उसके लिए इच्छुक जो विद्यार्थी जो है वो परीक्षा देना चाहते हैं, ऑडिशन देना चाहते हैं, उनको जो है यथा समय उपस्थित रहने की सूचना देनी है। मतलब आपको समय भी बताना है, स्थान भी बताना है, वो आपको पहले ही मेंशन कर दिया गया, आपको ये दोनों चीजें जरूर बतानी है। तो आप किस तरह से लिखोगे, सबसे पहले हमने कहा था बीच में क्या लिखोगे, सबसे पहले सूचना लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हमने कहा था संस्था का नाम लिखेंगे। संस्था का नाम क्या हुआ, विद्यालय जो है उस ऑडिशन को रख रहा है, इसलिए आप विद्यालय का नाम लिखेंगे, सरस्वती विद्या मंदिर गुड़गांव, आप कोई भी विद्यालय का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद हमने दिनांक लिखी है, जिस दिनांक को आप सूचना दे रहे हो, ठीक है। उसके बाद हमने जो है विषय लिखा है, विषय है गायन कार्यक्रम हेतु स्वर परीक्षा, अर्थात आपका कोई जो है म्यूजिकल कंपटीशन हो रहा है उसके लिए जो है आपका ऑडिशन लिया जा रहा है, ठीक है, उसका वो जो है आपका विषय हो गया, इसको आप हाईलाइट करके लिख सकते हैं। उसके बाद जो है आप जो ध्यान रखेंगे वो क्या था, उसके बाद सूचना का लेखन था। सूचना का लेखन किस तरह से करेंगे, दो तीन वाक्य में ही आपको पूरी जो सूचना है वो देनी है, उसमें समय भी होना चाहिए, स्थान भी होना चाहिए। तो किस तरह से करेंगे, विद्यालय की सांस्कृतिक संस्था रंगमंच द्वारा आप सभी विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि 8 फरवरी 2019 को गायन कार्यक्रम हेतु स्वर परीक्षा विद्यालय सभागार में दोपहर एक बजे आयोजित की जाएगी। इच्छुक छात्र समय पर पहुंच जाएं। यहाँ पर आपने दिनांक भी बता दिया कि 8 फरवरी को वो ऑडिशन होना है और दोपहर एक बजे होना है, और कहाँ होना है, विद्यालय सभागार में अर्थात ऑडिटोरियम में होना है। एक ही वाक्य में आपने पूरी डिटेल दे दी है। उसके बाद आपने रंगमंच सचिव, ये क्या हो गया, पदनाम, जो सूचना दे रहा है उसका पदनाम, ये मैंने आपको क्वेश्चन में बता दिया था, आप क्वेश्चन से ही हिंट ले सकते हो, आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद नाम क्या बताया था, लतिका, तो ये दो तो आपको वहीं से क्लियर हो गया था। और ये जो समय और दिनांक है वो आपको इसमें एक ही वाक्य में जो है कंक्लूड करनी है। इस तरह से आपकी सूचना 25 से 30 शब्दों में पूरी हो जाएगी और आपको पांच नंबर लेने से कोई नहीं रोक सकता। आज हमने प्रश्न पंद्रह सूचना लेखन के बारे में अच्छे से जाना कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है सूचना लिखते समय और सूचना कितनी तरह की होती है। जब आप आने वाली परीक्षा में सूचना के प्रश्न को करेंगे तो आपको वो छह सात पॉइंट्स जो हमने बताए हैं कि आपको सूचना लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना है, उनको आप फिंगर टिप्स पर याद कर लीजिएगा, ताकि जो आपकी सूचना है उनमें पाँच के पाँच नंबर लेने से आपको कोई ना रोक सके। धन्यवाद।